हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैलेंज नंबर एट का सोल्यूशन। बहुत ही आसान है, बट थोड़ा सा ट्रिकी है, ध्यान से देखिएगा। कुछ बेसिक चीज़ें जो हम लोग बेसिकली पावर्स के फॉर्म में सीखते हैं वो हम सबको पता है, लाइक कि x to the power y whole to the power z, right. इस केस में हम लोग इसको जब मल्टीप्लाई करते हैं बेसिकली तो इन दोनों का पावर फैक्टर मल्टीप्लाई हो जाता है। This is x to the power, we can write it y z, right. इस कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ यूज करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है a to the power a is equal to one upon thirty two eighth root of square two. इसको हम इस तरीके से लिखेंगे कि thirty two eighth root of one by two, because one का चाहे आप कितना भी स्क्वायर रूट निकाल ले, फोर्थ रूट निकाल ले, फिफ्थ रूट निकाल ले, it is always one. So we can write it one upon thirty two, thirty two eighth root of one by two. एक और चीज़ है, because अगर मान लीजिए कि किसी भी एक इंटीजर है, सपोज एक्स कोई इंटीजर है, अगर इसका मैं फोर्थ रूट निकालता हूँ तो we can write it as one x to the power one by four. इस कॉन्सेप्ट को मैं यहाँ यूज करूंगा, we can write it one by two to the power one by thirty two, ठीक है। ये हम सब लोग जानते हैं, बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है। एंड now अब हम इसमें क्या करेंगे, बेसिकली ऊपर और नीचे दोनों तरफ हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे कि मैंने बोला वन अपॉन थर्टी टू था तो मैं टू बाई टू, ठीक है, डॉट टू से मैंने न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई किया और डिनोमिनेटर में भी मल्टीप्लाई कर दिया। तो बेसिकली जो डिनोमिनेटर का मल्टीप्लिकेशन था इसको मैं ऐसे लिखूंगा कि वन अपॉन सिक्सटी फोर, ठीक है। एंड ये जो ऊपर का टू था बेसिकली इसको स्क्वायर आप इसको मल्टीप्लाई जब करेंगे, जैसे मैंने बोला था कि अगर इन दो का मल्टीप्लिकेशन है तो एक को आप अंदर ले सकते हैं, तो यहाँ पे basically two multiply one upon sixty four था, तो मैं इसको इस तरीके से लिखूंगा कि one upon two whole square and इसका होल मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ one upon sixty four. Clear. ये देखिए, ये कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ यूज किया। अब इसको मैं वन बाय टू का होल स्क्वायर है, it is nothing but one by four and whole to the power one upon sixty four. अब जो चीज़ मैंने यहाँ पे रिपीट किया है सेम चीज़ को मैं यहाँ रिपीट करूंगा और तब तक रिपीट करूंगा जब तक ये दोनों फैक्टर हमारा दोनों नंबर सेम ना हो जाए। अब अगेन मैं सेम चीज़ रिपीट कर रहा हूँ, वन अपॉन फोर यहाँ पे होल टू द पावर, यहाँ मैं लिखूंगा two by two into one upon sixty four and this is equal to denominator को मैं पहले मल्टीप्लाई कर दूंगा तो one by four whole square and चूंकि इस स्क्वायर का अगेन मैंने अंदर ले लिया and whole to the power one one twenty eight, right.
And this is equal to one upon four का whole square is equal to one by sixteen whole to the power one upon one twenty eight. ठीक है, इस वाले फैक्टर को मैं यहाँ ऊपर लिख रहा हूँ, one upon sixteen whole to the power one upon twenty eight, one twenty eight, right. And again जो चीज़ मैंने यहाँ रिपीट, uh, टू से मल्टीप्लाई किया था, सेम चीज़ फिर अगेन मैं रिपीट करूंगा third times and you will get the answer, right. One upon sixteen whole to the power two by two into one upon one twenty eight, and this is nothing but, ये अगेन टू को मैं अंदर लूंगा तो वन अपॉन सिक्सटीन का whole square and whole to the power one upon two fifty six, and जब वन सिक्सटीन का आप स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन सिक्सटीन का two fifty six, this is nothing but one upon two fifty six and to the power one upon two fifty six, and this we get the answer here. Because नीचे को मैं थोड़ा डिलीट कर रहा हूँ। फाइनली ये क्या निकला, इसी it is in the form of a whole to the power a. तो यहाँ से आप देख सकते हैं कंपैरिजन करके ए का वैल्यू जो है basically one upon two fifty six and this gives a is equal to one upon two fifty six. This is the answer. तो इसमें बेसिकली एनालिटिकल थिंकिंग है जिसके बेसिस पे आप आंसर निकाल सकते हैं। हालांकि इसको मैंने स्टेप बाय स्टेप सॉल्व किया है इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा समय लग गया। अगर आप इसके कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं तो चंद सेकंड्स में इसका आंसर आप विदाउट पेन एंड पेपर भी निकाल सकते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस में ये बहुत ही इफेक्टिव टूल्स है जिसके माध्यम से आप इसका सोल्यूशन निकाल सकते हैं। तो इस तरह के और भी चैलेंजेस सीखने के लिए जुड़िए हमारे साथ। Thank you.